नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज की इस video में। इस video में हम बात करने वाले हैं ug 1st semester Pariksha को लेकर के, जिसमें कि आप जो है देखेंगे 2024 से 28 सेशन का पहला mid term examination जो कि स्टार्ट होने जा रहा है आप सभी का 14 अक्टूबर से लेकर के 19 अक्टूबर तक के बीच में आपके कॉलेज में। और एंड सेमेस्टर का एग्जामिनेशन को लेकर के भी जो है यहाँ पे डेट बता दिया गया है, जिसमें कि स्टूडेंट्स अपनी जो है परीक्षा देंगे, जिसमें आपको 70 मार्क्स का जो एक्सटर्नल एग्जामिनेशन होता है वो देना होगा। उससे पहले जो है 30 मार्क्स का जो इंटरनल एग्जामिनेशन होता है, जो कि आपके गृह महाविद्यालय में होता है जहां आप एडमिशन ले रखे हैं, उसके लिए भी जो है डेट जारी कर दी गई है विश्वविद्यालय की तरफ से। जैसा कि आप ये अखबार का रिपोर्ट अगर पढ़ेंगे तो बी आर बी यू के जो है परीक्षा विभाग ने जो स्नातक प्रथम सेमेस्टर 2024 से 28 की इंटरनल परीक्षा का जो शेड्यूल जारी किया है। यह परीक्षा 14 से लेकर 19 अक्टूबर तक होगी और इसका परिणाम 29 अक्टूबर को जारी कर दिया जाएगा। ठीक 29 अक्टूबर के बाद जो है ठीक अगले महीने की अगर हम बात करें, यानी नवंबर की बात करें, दीपावली और छठ पूजा खत्म होने के बाद जो है एंड सेमेस्टर का एग्जामिनेशन भी स्टार्ट कर दिया जाएगा। उससे पहले आपको बता दें, अगर आपको अपने सिलेबस की जानकारी नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को आप विजिट करेंगे, वहाँ पे आपका सिलेबस का लिंक पिन किया गया है। आप जिस भी स्ट्रीम से हैं, साइंस, कॉमर्स या फिर आर्ट्स, इन तीनों से ही हैं, तो आप जो भी सब्जेक्ट लिए होंगे उसका जो सिलेबस आपको हमारे वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगा, वहाँ से आप जा कर के देख सकते हैं। यहाँ पे बताया गया है कि राजभवन की ओर से जो है परीक्षा कैलेंडर जो है दिया गया था और बोला गया कि सभी को जो है इसी डेट के अकॉर्डिंग एग्जामिनेशन लेना है। इवन दो हर यूनिवर्सिटी ने अपना अपना एग्जामिनेशन कैलेंडर बनाया, ठीक उसी तरीके से जो bihar University मुजफ्फरपुर ने भी जो अपना एग्जामिनेशन कैलेंडर बनाया। इसमें जैसा कि बताया जा रहा है एकेडमिक कैलेंडर में 11 से 16 सितंबर तक जो है प्रथम सेमेस्टर की जो है इंटरनल परीक्षा कराने का जो निर्देश दिया गया था, लेकिन परीक्षा विभाग ने जो तय समय पर जो है परीक्षा लेने का जो है कोई निर्देश जारी नहीं किया। कारण ये था कि बीच में एडमिशन ही चल रहा था, जिसकी वजह से जो है इंटरनल एग्जामिनेशन नहीं हो पाया। तो वो इंटरनल एग्जामिनेशन का नोटिस जो है जारी किया गया अक्टूबर में, और ये इंटरनल एग्जामिनेशन 14 से 19 अक्टूबर तक जो है सभी कॉलेज को लेने के लिए कहा गया है। इंटरनल रिजल्ट के 22वें दिन ही जो है फाइनल का जो है शेड्यूल, यानी कि परीक्षा नियंत्रक के तरफ से जो है जारी शेड्यूल के अनुसार जो 29 अक्टूबर को इंटरनल परीक्षा का रिजल्ट जारी किया जाएगा और राजभवन से जारी कैलेंडर के अनुसार 21 नवंबर से जो प्रथम सेमेस्टर की परीक्षा लेनी है, यानी राजभवन के शेड्यूल का जो है अगर पालन किया गया तो इंटरनल रिजल्ट जो है बाईसवें इंटरनल रिजल्ट के बाईसवें दिन ही जो है फाइनल सेमेस्टर की परीक्षा भी हो जाएगी। इसी बीच में दीपावली और छठ भी है, इसकी छुट्टी भी रहेगी। यहाँ पे बताया गया कि 20 नवंबर तक जो है जारी करना है एडमिट कार्ड, यानी 20 नवंबर तक हर यूनिवर्सिटी को बोला गया हुआ है कि अपने अपने जो है कॉलेजेस के लिए जो एडमिट कार्ड स्टूडेंट के लिए जारी कर दे और परीक्षा जो है तय समय पर ले ले, जिससे कि रिजल्ट जो है समय पे आ सके। यहाँ पे जैसा कि बताया गया परीक्षा का एडमिट कार्ड 20 नवंबर तक जारी कर देना है। पहले सेमेस्टर की जो है थ्योरी की परीक्षा 21 नवंबर से लेकर के 15 दिसंबर तक लेने का जो है निर्देश राजभवन ने दिया है। प्रैक्टिकल की परीक्षा 16 से लेकर के 23 दिसंबर तक लेना है और पहले सेमेस्टर का रिजल्ट जो है 10 जनवरी तक देना है। पेंडिंग ठीक करने को लेकर के भी जो है जो भी स्टूडेंट काट रहे हैं चक्कर, पार्ट टू सत्र के बहुत सारे स्टूडेंट है जो कि अपना जो है पेंडिंग रिजल्ट ठीक करवाने के पीछे पड़े हुए, तो उसके लिए भी कहा गया है और वो सब भी जो है देखा जाएगा। यूनिवर्सिटी जो है जल्दी इसे ठीक करके देगी। फिलहाल अगर हम बात करें तो जो अभी स्टूडेंट 2024 से 28 में अपना एडमिशन लिए होंगे उनका मिड टर्म का एग्जामिनेशन दुर्गा पूजा की छुट्टी के बाद स्टार्ट हो जाएगा। इसलिए आप लोग अपने कॉलेज से कांटेक्ट में बने रहिए, क्योंकि इंटरनल मार्क्स अगर आपको नहीं मिलता है तो आप फेल कर दिए जाते हैं, फिर आपका जो है थियोरेटिकल एग्जामिनेशन देने का भी कोई फ़ायदा नहीं रह जाता है। हालांकि आपको मिड टर्म में भी अपीयर होना है और फाइनल सेमेस्टर का जो एग्जामिनेशन होगा उसमें भी अपीयर होना है। तो आप हमारे साथ बने रहिए, आगे हम आपको time to time up to date करते रहेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए चलते हैं, धन्यवाद।